सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सके लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो samsung kies cafe काफ़ी अच्छा फीचर है samsung keyboard को कस्टमाइज करने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसे इंस्टॉल किया हुआ है, लेकिन काफ़ी सारे यूजर्स जो हैं इस एप्लीकेशन को अगर इंस्टॉल करते हैं तो उनके डिवाइस में प्रॉब्लम आ जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आती है, can't use keys cafe, update your Samsung keyboard and try again. तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें और कैसे keys cafe के सारे फीचर्स को यूज करें, सब कुछ मैं डिटेल में आज के इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 50 लाइक, 50 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष, आप देख रहे हैं tech dost piyush. तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आपको दो एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर लेना है। पहला एप्लीकेशन है keys cafe, तो आपको इसे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। तो मैं इंस्टॉल कर ले रहा हूँ। उसके अलावा samsung keyboard का अपग्रेडेड वर्जन जो वर्जन 5 है, आपको उसे भी डाउनलोड कर लेना है। दोनों एप्लीकेशंस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप डाउनलोड कर लीजिए। इंस्टॉल होने के बाद आपको इसे ओपन करना है। यहाँ पे देख सकते हैं वही सेम प्रॉब्लम आ रही है, can't use keys cafe, update Samsung keyboard and try again. तो इसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो डिफ़ॉल्ट आपके डिवाइस में कीबोर्ड दिया हुआ है उसका वर्जन यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, जो कि है 3.5.45.2। तो ये कंफर्टेबल नहीं है, जो keys cafe है वो वर्जन 5 पे कंफर्टेबल है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यह है samsung keyboard का वर्जन 5। तो आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। तो ये इंस्टॉल हो रहा है दोस्तों। इसमें आपको कुछ ज़्यादा फीचर्स भी देखने को मिल जाते हैं। तो ये हो चुका है सक्सेसफुली इंस्टॉल। उसके बाद आपको डन पे क्लिक करना है और आपको samsung kies cafe को ओपन करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको सेटिंग में जाना है। यहाँ पे आपको सेटिंग देखने को मिल रहा है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पे samsung keyboard पे प्रेस करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये इनेबल हो चुका है दोस्तों। यहाँ पे मेक your own keyboard को आपको ऑन कर देना है और यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं दोस्तों, जो samsung keyboard है इसको आपको एडिट पे क्लिक कर देना है। यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, काफ़ी सारे आपको कीज़ देखने को मिल जाते हैं। बेसिकली यहाँ से आप कीज़ को एडिट कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे यहाँ से कोई भी कीज़ को आप एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ऐड हो चुका है दोस्तों। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस भी दिए हुए हैं दोस्तों, कीज़ हैं। तो यहाँ से आप इमोजी भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं बेसिकली आपको इमोजी पे क्लिक कर देना और यहाँ प्रेस एंड होल्ड करके यहाँ पे आप इस तरह से एडिट कर सकते हैं दोस्तों। काफ़ी सारे आपको कीज़ देखने को मिल जाते हैं, तो आप अपने हिसाब से इसे एडजस्ट। तो इसके बाद आपको यहाँ पे ऊपर में क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप इसका नेम कुछ भी रख सकते हैं दोस्तों अपने हिसाब से। जैसे मैं यहाँ पे माई रख देता हूँ, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। इसको आपको सेव कर देना है। उसके बाद सेव पे क्लिक करेंगे तो ये सेव हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके अलावा सिंबल क्या है, तो यहाँ पे प्लस के आइकन पे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको एडिट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आप पेज वन पेज टू को एडिट कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ये एडिट हो चुका है और यहाँ जो सिंबल्स रहता है मुझे इसे एडिट कर देना है दोस्तों। तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। यहाँ पे भी आप जैसे कीज़ को एडिट किया है, जैसे अल्फ़ाबेट को एडिट किया है, उसी तरह से आपको यहाँ पे भी इमोजीज ये सब मिल जाते हैं। तो यहाँ से आप इसे एडिट कर सकते हैं। तो इसी तरह से आपको कीज़ को कस्टमाइज करना है। तो अगर आपके डिवाइस में भी keys cafe वर्क नहीं कर रहा है तो आपको keys cafe डाउनलोड कर लेना है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। उसके बाद samsung keyboard का जो वर्जन फाइव है उसे डाउनलोड कर लेना है। दोनों एप्लीकेशंस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। उसके बाद आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है और आपके डिवाइस में परफेक्टली वर्क करेगा दोस्तों। एक फीचर मिसिंग है जिससे और भी आप अच्छी तरह से कस्टमाइज कर सकते हैं, लेकिन वो स्पेशली one U I two point five users के लिए है। तो A50s में बहुत जल्द one U I two point five का भी अपडेट आ जाएगा, तो मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा कि कैसे आपको उस फीचर को इनेबल करना है दोस्तों। तो वो one U I two point five के अपडेट आने के बाद इनेबल होगा। तो यही था आज की इस वीडियो में। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल पर नया है तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।